दोस्तों, techno R में आपका स्वागत है और आज यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ Oppo Find X2 Pro के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये smartphone इंडिया में जल्दी लॉन्च होने वाला है और अगर आप इसके लिए एक्साइटेड है तो ये video आप ज़रूर देखना, क्योंकि इस video में मैं बात करूंगा कि ये smartphone हमें इंडिया में कब देखने को मिलेगा, किस price पर देखने को मिलेगा और क्या Specification अपने साथ लेकर आएगा। तो video को एंड तक देखना, video काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। चैनल पर अगर आप नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा देना ताकि आपको मेरे आगे आने वाले video की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए इस video को शुरू करते हैं। तो video को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं डिस्प्ले से। हमें इसमें लगी हुई मिलती है 6.7 इंच की एक super AMOLED display quad H D plus resolution के साथ, जहां पर यह डिस्प्ले 120 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट के साथ आती है और साथ ही में H D R ten plus को भी सपोर्ट करती है। इसके अलावा इस पर गोरिल्ला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन भी लगी हुई है। तो अगर डिस्प्ले के हिसाब से देखें तो डिस्प्ले काफ़ी यहाँ पर अच्छी दी गई है और आपका जो एक्सपीरियंस होने वाला है video का वो एकदम नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं परफॉर्मेंस की। तो हमें इसमें लगा हुआ मिलता है स्नैपड्रैगन का 865 का एक ओक्टा कोर प्रोसेसर। जीपीयू की बात करें तो एड्रीनो 650 जो कि रन करेगा कलर ओ एस सेवन पर और बेस होगा एंड्रॉयड 10 पर। और इसका अगर एंटूटू स्कोर देखें तो वो लगभग 6 लाख के आसपास जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही अच्छी परफॉर्मेंस को दिखाता है। इसके अलावा बात करते हैं कैमरे की, तो हमें इसमें रियर साइड में मिलता है ट्रिपल Camera setup, जहां पर जो मेन Camera है वो है 48 मेगापिक्सल का अपर्चर एफ 1.7 के साथ। और कमाल की बात यह है कि हम इसमें 4K video recording कर सकते हैं 30 या फिर 60 एफ पी एस पर। इसके अलावा जो सेकेंडरी Camera है वो है 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस, जो कि 5x की ऑप्टिकल जूम को सपोर्ट करता है। इसके अलावा जो तीसरा Camera है वो है 48 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर। इसके अलावा फ्रंट कैमरे की बात करें तो वहाँ पर हमें मिलता है 32 मेगापिक्सल का अपर्चर एफ 2.4 के साथ एक छोटे से डॉट नॉच सेटअप में। तो अब आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं बैटरी की। तो हमें इसमें लगी हुई मिलती है 4260 एम एच की एक बड़ी बैटरी, जिसको चार्ज करने के लिए 65 वोट का एक फास्ट चार्जर, जो कि आपकी इसी बैटरी को काफ़ी जल्दी ही चार्ज कर देगा। लगभग 35 से 40 मिनट में आपकी बैटरी को 0 से 100% कर देगा। इसके अलावा इसमें टाइप सी पोर्ट और रिवर्स चार्जिंग का ऑप्शन भी दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। लेकिन अगर कुछ मिसिंग है तो वो है वायरलेस चार्जिंग, अगर वो होता तो मज़ा दो गुना हो जाता। इसके अलावा इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट और फेस अनलॉक का भी फीचर दिया गया है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं रैम और स्टोरेज की। तो हमें इसमें मिलती है ट्वेल्व जी बी की L P D D R five की रैम और दो सौ छप्पन या फिर पाँच सौ बारह जी बी की U F S three base storage. तो Specification के हिसाब से देखें तो काफ़ी नहीं काफ़ी ज़्यादा ही कमाल का smartphone है। तो अब यहाँ पर अगर बात कर लेते हैं इसकी price की, तो इसकी price होने वाली है वो seventy two seventy five thousand के आसपास होने वाली है। इसके अलावा जब ये लॉन्च होगा तो उसके बाद में एग्जैक्ट price आपको पता चल जाएगी। तो आपको ये smartphone कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी video आगे भी देखने के लिए। आज के लिए बस इतना ही, तो मिलेंगे हम अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।